Aloo palak ki सब्ज़ी तो आपने बहुत बार खाई होगी, लेकिन इस तरीके से एक बार ज़रूर बना करके देखें। इसका टेस्ट इतना ज़्यादा अमेजिंग और यम्मी है ना कि आप इसके दीवाने हो जाओगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर 250 ग्राम फ्रेश यहाँ पर पालक के पत्ते ले ली हूँ। इन्हें धुल करके बढ़िया से इसका पानी निकाल दिया है मैंने। अब इसे हम कट कर लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा बारीक नहीं कट करना है, बस ऐसे रफली कट कर लेना है ताकि इसे हम जब दूसरे प्रोसेस में डालें तो ये बढ़िया से सेट हो जाएँ। और उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए, क्योंकि ये बहुत ही अमेजिंग सा आपका ये recipe बनकर के तैयार होगा। तो एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा। मैंने सारे पालक को धुल लिया है, कट कर लिया है और एक साथ में एक प्लेट में रख देंगे और इसमें डालेंगे यहाँ पर एक चम्मच नमक डाल करके मैश होने के लिए हमें साइड में रख लेना है, ताकि जब इसका पानी निकल आए तब इसे हम फिर से प्रोसेस में लाएंगे। अब यहाँ पर तीन कच्चे आलू ले लिया है मैंने, छील लिया है ऊपर से थोड़ा-थोड़ा इस तरीके से और इसे धुल करके साइड में कर लिया है। अब मैं यहाँ पर एक बड़े बाउल में इस तरीके से छोटा वाला ग्रेटर ले लिया है और उसके ऊपर इस तरीके से घिस लेना है जैसे हम गाजर घिसते हैं, और इसे दो से तीन पानी तक के धुल लेना है और इसका पानी एकदम बढ़िया से निचोड़ लेना है कुछ इस तरीके से। और इसमें पानी नहीं रहना चाहिए, ये ध्यान रहे। छन्नी पर ही रख दें जब तक कि हम दूसरा प्रोसेस करेंगे। ये देखिए पालक काफ़ी अच्छे से पानी छोड़ चुका है और इसे हम पानी जो है वो फेंकना नहीं है, हम इसे यूज़ करेंगे बाद में। अब हम एक बड़ा बाउल लेंगे और छना हुआ पालक और इसी में घिसा हुआ आलू और यहाँ पर आधा कप बेसन और इसी के साथ यहाँ पर आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच हल्दी और इसी के साथ एक चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर और इसी के साथ आधा चम्मच अजवाइन, एक चम्मच यहाँ पर लाल मिर्च, अगर आपके पास है तो वो डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर हरी मिर्च को पीस करके डाली हूँ। अब इन्हें हमें खूब बढ़िया से मिला लेना है। अगर रिक्वायर लगे तो आप हाथों की मदद से भी इसे मिला लेना है। इस तरीके से हमें बना करके तैयार कर लेना है। अब इसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे एक चम्मच या आधा चम्मच नमक, क्योंकि हमने पालक को भी नमक में ही डाला था तो ध्यान से थोड़ा नमक डालें, कम ही रखें। फिर Gravy में भी डाल करके आप इसे सेट कर सकते हैं। बढ़िया से मिलाने के बाद हाथों में लगाएंगे थोड़ा सा तेल और इसे इस तरीके से मैश कर मसाल मसल लेंगे पूरे हाथ में, ताकि पोर्शन जो है वो बढ़िया से बन करके शेप में तैयार हो जाए। मैं यहाँ पर छोटे-छोटे बॉल्स बना रही हूँ, आप चौरस या ट्रायंगल भी बना सकते हैं, लेकिन बॉल ही बनाए बहुत ज़्यादा यम्मी का लगता है, इससे लुक बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी का। मैंने यहाँ पर सारे बॉल्स को बना करके तैयार कर लिया है। मैं यहाँ पर इडली के सांचे में रख करके इसे स्टीम करूँगी चार से पाँच मिनट तक के। अगर आपके पास नहीं है इडली का सांचा तो कोई भी इस तरीके से जालीदार छन्नी होगा, उसके ऊपर रख करके ढक करके पाँच मिनट तक के गर्म पानी के ऊपर इसे हमें उबाल लेना है। और पाँच मिनट के बाद इसे उबालने के बाद इसे हमें कम्प्लीटली ठंडा हो जाने देना है। और ये देखिए कितना बढ़िया सा इसका शेप भी आ गया है। अब इसे हम रखेंगे साइड में, गैस पे रखेंगे एक कढ़ाई और इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल और इसी में हमने जो बॉल्स को बना करके तैयार किया है आलू पालक का, उसे इस तरीके से थोड़ा सा फ्राई करेंगे जब तक कि इसके कलर्स चेंज नहीं हो जाते। और इसके बाद इसे हम निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, आप चाहें तो डीप फ्राई कर सकते हैं, लेकिन बस शैलो फ्राई भी कर लेंगे तो भी बहुत बढ़िया सा इसका टेस्ट हो जाएगा। सारे बॉल्स को निकाल लेना है। अब उसी कढ़ाई में एक चम्मच तेल फिर से डालेंगे और इसमें कुछ खड़े मसाले, आधा चम्मच ज़ीरा, छः से सात काली मिर्च, एक टुकड़ा दालचीनी का और एक तेज़ पत्ता। इन्हें दो मिनट सौते करने के बाद इसमें एक बड़ा साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और इन्हें तब तक के भूनेंगे जब तक कि इसका कलर गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। अब इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। यहाँ पर धनिया एक चम्मच, लाल मिर्ची एक चम्मच, आधा चम्मच हल्दी और नमक आधा चम्मच, या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और यहाँ पर मैं एक बड़े साइज़ का टमाटर बढ़िया सा पीस लिया है। इन सभी मसालों को खूब बढ़िया से हमें भूनना है जब तक कि इसका तेल इस तरीके से ऊपर ऊपर ना दिखने लगे। अब इसमें हम कुछ मसाले और डालेंगे, जैसे काली मिर्च का पाउडर आधा चम्मच और इसी के साथ आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर और आधा चम्मच यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दालचीनी का पाउडर। इससे बहुत ही ज़बरदस्त का इसका खुशबू और जायका बढ़ जाता है। एक बार आप ज़रूर इस तरीके से बना करके देखें, आप डिसअपॉइंट कभी नहीं होंगे इस recipe से। अब इसमें हम एक गिलास पानी डाल करके इसे पका लेंगे। पकाना है मतलब बस दो मिनट तक के हाई फ्लेम पर पकाना है। इसके बाद इसमें हम यहाँ पर देखिए दो से तीन आप हरी मिर्ची टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको चाहिए तो डालें, नहीं तो फिर कोई ज़बरदस्ती नहीं है, मतलब आपको तीखा जितना पसंद हो उस हिसाब से रखें। अब जो हमने पालक को उसका पानी निकाला था ना, उसे भी इसमें डाल करके बढ़िया से इसे मिला लेना है। अब इसे हम तीन मिनट तक के हाई फ्लेम पर बढ़िया से पका लेंगे, जिससे इसकी कंसिस्टेंसी भी बहुत ही ज़बरदस्त की हो जाएगी। और इसमें जो हमने फ्राई किया हुआ बॉल्स है उसे डाल लेंगे और इसे हम बढ़िया से मिलाने के बाद ढक करके तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पर पकने के लिए रख देंगे। ये देखिए हमारा लाजवाब का आलू पालक का ये हमारा recipe बनकर के तैयार हो चुका है। आप इसे Aloo palak kofta भी कह सकते हैं। इतना ज़्यादा मज़ेदार की बनती है ना कि एक बार आप ज़रूर खाओगे तो पक्का है इसका टेस्ट कभी नहीं भूल पाओगे। आप इसे सर्व करें गर्मा गर्म रोटी या पराठे या फिर चावल के साथ, सबके साथ ये बहुत ही मज़ेदार की लगती है। तो एक बार इस नई recipe को ज़रूर बना करके तैयार करें। और कैसा लगा आपको मेरी recipe, प्लीज़ राय अपनी ज़रूर बताएं कमेंट में। Thank you for watching and please अगर वीडियो ज़रा भी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पे इस तरीके से यूनिक recipes आपको ज़रूर हमेशा देखने को मिलती रहेंगी। So thank you for watching and enjoy the dish.